हेलो स्टूरेंट्स वेलकम बैक कैसे हूँ आप सब मैं हूँ स्वाती और स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे दार्टिस स्टेप बाइ स्टेप स्टेप स्टारी तो आज का वीडियो का टॉपिक है देश्वक्ती करिकुलम जो लॉंच किया है आ आपकी आप लेड्ट गवर्श्वर्मेंट ने सभी पॉब्लिक स्कूल में उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूं कि जिस जिसमें भी हमारा टेलेग्राम चानल जॉइन नहीं करा है वो टेलेग्राम चानल जॉइन कर सकते हैं ताकि जो डेली क्विज है वह पर कितने अच्छे से पढ़ा है तो टेलीग्राम चानल कैसे जॉइन करना है स्टेप बाइस्टेप स्टडी स्मॉल में आपको डालना है सर्च करना है और उसको जॉइन कर लेना है चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो के साथ सबसे पहरे डिसकस करते हैं कि ये देशभक्ती करिकुलम है क्या आज वी आल नो कि हमारी जो आम आदमी पार्टी है आम आदमी पार्टी गवर्मेंट ने डेली में लांच किया है देशभक्ती करिकुलम कप ठस टूजडे को 28th of September में और 28th September Tuesday को क्या पढ़ रहा था ये भगत सिंग जी का जनम दिन पढ़ रहा था राई तो एम क्या है इसका देशभक्ती करिकुलम लांच करने का एम है ताकि हर बच्चे में एक देशभक्ती की जो भावना है वो जगा सके हर स्टूडेंट में हर बच्चे में चाहे वो नर करें तो उनको इंस्पायर करने के लिए और उनको प्राउट फील कराने के लिए कि हां हम इंडिया के नागरिक हैं हम भारत के नागरिक हैं और हम जो करेंगे इस भारत के लिए करेंगे और इस भारत को इसाथ कुछ भी गलत नहीं होने देंगे तो करिकुलम जो है वो रॉ लाउंच हुआ था ये आपसे पूछ सकते हैं तुमाग दी ओकेजन और वर्थ एनिवर्सरी और फ्रीडम पाइटर जो हमारे फ्रीडम पाइटर थे भगत सिंग जी उनकी वर्थ एनिवर्सरी को मात करने के लिए सब्टेंबर 28 को ये लाउंच हुआ था अब भगत सिंग से जादा बड़ा जो आपका देशब्गत है वो कौन हो सकता है जो दस साल की उमर में ही अपने हाथ में देश भक्ति के मशाल की निकल पड़ा था अपने देश को अज़ाद कराने और 23 साल की उमर होती कितनी है मात्र 23 साल की उमर में वीचारे वह फासी पे लटके ते सकता है कि यह वाला जो कुलॉम में कुलॉं आपका कौन से particulary गुण्च किया है यह कुई कylून्गी तो है यह 25 संद न's कंड़ Kink से हैं और इस देश्वक्ति कर्युकलम के बारे में थोड़ा सा और पड़ते हैं जब उन्होंने स्पीच दी ती अर्विन केज्विवाल जी ने च्छत्रसल सेडियम पे तो उन्होंने क्या बोला था कि आजकल के जो स्कूल से वो क्या फोकस करते हैं कि बच्चा डॉक्टर बने इंजीनियर बने एक बहुत अच्छा बिजनसमैन बने कोई भी किसी कोई भी स्कूल इस चीज़ पे फोकस नहीं करता कि जो बच्चा है वो एक आगे जाके अच्छा देश्वक्त बने उसके अंदर हर बच्चे के अंदर पैसे कमाने की भावतना सब में है कि मैं इंजीनिय अपनी देश के लिए कुछ काम करेगा तो वो चीज नहीं है आज कल के जमाने में आज कल के टाइम में क्या है कि मैं अब इंजीनियर बनूंगा तो मेरे इतने लाग का पैकेज लगेगा मेरी इतने अच्छी जॉब होगी मेरी फॉरें ट्रेप सोंगी मेरा ये मेरा वो मैं मैं डॉक्टर बनूंगा ठीक है या फिर मैं कुछ इस तरीके से बनूंगा कि टीचर बनूंगा बच्चो देश भक्ति की भावना है अब देश भक्ति की भावना जगती कैसे आप मुझे ये बताइए ऐसा नहीं है कि इन में देश भक्ति की भावना नहीं है इन बच्चो खोलूंगा या भौट बड़ा कॉलिज खोलूंगा तो उसके अंदर देश भक्ती के बावना कैसे जग सकती है जब पढ़ाऊंगा तो मैं जितने गरीब बच्चे हैं अपने नेशन के उनको free education दूंगा अगर मैं college खोलूंगा तो मैं इतना person seat reserve करूंगा जो बहुत ही गरीब बच्चे हैं ताकि गरीब का बच्चा भी बढ़ सके और मैं अपने देश के बच्चों को बढ़ाऊंगा अच्छे से आगे बढ़ाऊंगा डॉक्टर एक डॉक्टर जो बनता है वह बहुत है कि अच्छी प्राइवेट उसमें लग जाएगी अपने क्लिनिक खोलूँगा उनमें देश्भक्ति कैसे जगेगी मैं जब डॉक्टर वनुगा तो एक अच्छे से सब कर ट्रीट्मेंट करूँगा चाहे मेरा प्राइवेट लीनिक भी होगा तब भी मैं गरीबों का जो इलाज होगा वो मुफ्त में करूँगा ठीक है यही देश होती है डॉक्टर की एक डॉक्टर देश्भक्ति कैसे दिखाता है ऐसी तरीके से कोई इंजीनियर है वो भी कुछ तरीके का काम करके आए कि शाम को जब घर लोटता है तो उसको प्रावड फील होता है हाँ आज मैंने देश के लिए काम किया है आज मैंने अपने लिए नह क्या होगा ह्म हर दिनएम चते अजित के लिए व फॉस स्टूर इड्ली क्लास के लिए ऑफ नर्सरी ग्लास के बच्चों के लिए हर दिन फिल्ट जरूर में यह उस पás एट्रियोटिसम डिस के लिए इस स्टडेसम क्या होगा बेसी कद इस ट्डाउख में नहीं होगा बेसिकली जिन जिन को टीचर्स या फिर स्टूडेंट समझतें कि हमारे देश वक्ते जैसे जहांसिया अली रानी हो गई तांतिया तोपे हो गए हमारे भगत सिंग जी हैं इनकी स्टोरी सुनाई जाएंगी और स्टोरी को भी इस तरीके से सुनाया जाएगा कि हर बद बच्चे के अंदर यह भावना जगे कि हां मैं भी भगत सिंग जैसा वरनूंगा या फिर मैं बelect्रों के लिए करूंगा जब वह इंसान 53 साल की उमर में फासी पे लटक सक्ता है देश के लिए तो क्या हम कुछ नहीं कर सकते हम अपने देश को घंदा होने से नहीं बचा सकते तो वही भावना वही भावना हर भच्चे में जगे यही मोटिव है इस देश भक्ती करिकुलम का स्कूल में आपने देख लिया vorstellen, लो बड़े बच्चे के यह जब कर बड़े एवे देश भक्ती पीरिएट जो इन्होंने बोला है जो लुक्ति जब करें तो उससे पहले पांच मिनट का देश भक्ती ध्यान उनको करवाना है अब यह ध्यान कैसे वो उनके उपर है कि वो ध्यान कैसे करवाएंगे चाहे वह को हाज लोग के ध्यान करवाएं कि आ भारत का एक आम या भारत का नागरी कूँ और अगए जो करुझा भारत के लिए करुझा या फिर इस तरीके से आगे आखे आपको मोटिवेशन करवाएं सी थिहान में कि और पांच मिनटे में हमें और कुछ ध्यान ना आए, बस यही ध्यान आए कि मुझे आगे जाके अपने देश के लिए कुछ करना है, इसने क्या होगा, टीचर और स्टूडेंट एक mindfulness प्राक्टिस करेंगे, जो reflect करेगा उनका gratitude towards our country, ठीक है, या फिर freedom fighters, या फिर कोई भी पांच परसन जो उनको लगता ह है कि वो देश भक्ते और वो प्लेज करेंगे to respect for their country and pledge the respect for their country, I hope आपको समझ में आया होगा, पांच मिनट में क्या होगा, देश भक्ती ध्यान जिसमें teacher और student mindfulness practice करेंगी, दूसरा, ताकि यह mindfulness ऐसी हो कि अपना आभार प्रकट करेंगे, अपना gratitude प्रकट करेंगे, अपनी country क towards कि इस देश ने हमें कितना कुछ दिया है, आप मुझे यह बताइए कि हम इस भारत में रहते हुए, कितने सुरक्षित हैं, वरना आप आज और देशों का हाल देख रहे हैं, कितना बुरा हाल है, लोग प्लेन के लटक लटक के दूसरे देश भाग रहे हैं, अपने देश में भाईचारा बनाओ, क्योंकि अगर आपस में ही लड़ना है, तो फिर हम में और औरो में परक्या रह जाएगा, तो अच्छे से रहते हैं सारे के सारे, और अपने देश के लिए लड़ो, आपस में क्यों लड़ना होता है, देश के लिए लड़ो जाके, बॉर्डर पे के रहे नें देश के लिए लड़ो जाके है तो मेरा तो यहीं मानना है, और तूसरा अप इसमें क्या होगा करिकुलम में, फ्रीडμ पाइटरस को याद किया जाएगा, जहाशी वाली रानी को याद किया जाएगा, तांकिया तोपे को जितने भी लोग ठे उस टाईम में फ मिडल क्लास लोगते कहीं से भी हैना उठके आए हैं और इनके अंदर इतनी जादा देश भक्ती थी कि हमें अपने इंडिया के लिए कुछ करना है चाहते तो यह भी और बच्चों की तरह जिस उमर में हम बच्चे सोचते तक नहीं हैं कि आगे क्या करना है सिरफ अपनी मस्त पिजरिवाल जी की जो देश भक्ती करिकुलम है यह जगाना चाहते हैं सब बच्चों के अंदर ठीक है आगे क्या पाश परसन जो भी यह कंसिडर करेंगे देश भक्ते उनके बारे में CM केजरिवाल जी ने कहा था कि ये जो देशभक्ती करिकुलम है ये कोई रोट लर्निंग पे बेस नहीं होगा और ना ही इसका कोई टेस्ट होगा जैसे कि आज टीचर ने स्टोरी सुनाई भगत सिंग जी की कि भगत सिंग जी के साथ क्या हुआ था वो क्यों लटके कैसे उनक काला पानी की सजा मिल जाए हो सकता है कि मुझे सासी पे लटकाया जाए लेकिन फिर भी इसमें ऐसी न्यूज शापूंगा और वहीं ये कहते हैं कि आज के टाइम पे हमें भी ऐसे रिपोर्टर्स चाहिए जो सच्चाई का साथ दें कि कल को अगर मुझे काला पानी की सजा भी काटनी पड़े तो मैं त्यार हूँ समझ में आ गई जो कि हमारे अर्विंद केजरिवाल जी ने अपनी स्पीच में कहा था तो अब क्या होगा इसमें इन्होंने कहा कि कोई भी टेस्ट नहीं होगा कि अगर कोई स्टोरी सुनाई या फिर कोई आक्टिवीटी कराई तो कि कल को जाके इसका बच्चे टेस्ट दे रहें कि भगत सिंग जी का बर्थ कप था भगत सिंग जी कहां पैदा हुए थे भगत सिंग जी कहां क्या ऐसा कुछ नहीं होगा सिरफ उनके दिल में दिल में देश्वक्ती जागेगी और यह नहीं पूछा जाएगा कि 1907 में या फिर 1800 इतने में वो लोग कहां पर कहां से कहां आए कहां से यह सब नहीं होगा सिरफ उनको स्टोरी समझाई जाएगी और देश्वक्ती जगाई जाएगी I hope समझ में आया होगा activity based होगा यह सब students को stories सुनाई जाएगी you can see students will be told stories about the independence and the nation's pride and he said children will be made to realize their responsibility and duties towards the country जो बच्चे हैं उनको अपनी responsibilities और duty अपनी country के लिए realize करवाई जाएगी अब छोटे बच्चे हैं राइट अब उनके दिमाग में अगर बच्पन से ही डालोगे तो नेशनालिटी तब ही जाके वह आगे जाके भी अपने country के लिए सोचेंगे ना जब कच्छी उमर से कोई चीज दिमाग में जाती है ना वो बहुत आगे तक रहती है और यह reality है तो क्या होगा अब जैसे छोटे बच्चे हैं गंद की देखेंगे कहीं तो वो साफ कर दी खुद से गंदा नहीं करेंगे अपनी electricity का judicial use करेंगे बड़ों को इज़त देंगे कहीं दिख रहा है कि है आगर मैं जॉब ले रहा हूँ या ले रही हूं तो मैं उपर उठूं वो क्या सोचेंगे ही मेरा पूरा नेशन है ये मेरा फूरा नेशन वो उपर उठे ठीक है तो यह देश्बक्ति की भावना सब में जगने चाहिए तो जो फ्रेमवर्ट था देश्बक्ति करिकुलम का ये सब्मिट किया था एक Government Appointed Panel ने जिसको अप्रूव किया था SCERT ने अगस्त छे को राइट अगस्त छे को SCERT की अगर फुल फॉर्म पूछें तो यह यहाँ पर फुल फॉर्म है दाट इस State Council of Educational Research and Training Chief Minister of Delhi ने यह Public Announcement कप करी थी यह हमारा जो 73rd Independence Day था 2019 में यह Express किया था Hope Future के लिए कि हाँ इस तरीके का करिकुलम जो है 2019 में यह हुआ था राइट 2019 कौन सी थी Independence Day यह पूछ सकते हैं 73rd Independence Day पे यह launch हुआ था launch नहीं एक announcement हुई थी और CM केजरिवाल जी ने इस तरीके से एक होप चताई थी एक आशा चताई थी कि हाँ आगे जाके हम Public Schools में इस तरीके का करिकुलम बढ़ा सकते हैं जिसमें बच्चों को में जो है एक बहुत ही देश्वक्ति की भावना जागी अगर आपको कुछ भी चीज समझ नहीं आती तो आप मुझे बता सकते हैं बाकी नेक्स सेशन के लिए त्यार रहिए और कुछी देर में मैं क्विज स्टार्ट कर दूंगे अपने टेलिग्राम चैनल पर सब लोग तो एक दो घंटे में क्विज आपकी आजाएगी अल्राइट टेक के स्टे होम स्टे सेफ आप मैं स्टे होम नहीं करूंगी क्योंकि सब बच्चों ने जो है अब वैक्सिन लगवाली होगी अकॉर्डिंग टू जो डेटा आया है काफी जो है अपनी जो 80% 85% लोग है वो वैक्सिनेटिड हो चुके हैं और डवल वैक्सिन के साथ तो अब भार जाएं पर फिर भी कोशिश करें कि मास्क और सैनिटाइजर यूज करें ही करें ठीक है तिल देन गुड़ लग झाल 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 झाल